अनिल सर्मा द्वारा निर्देसित गदर टू ने बॉक्स ओफिस पर तहाल का मचा दिया था सनी दियोल अमिसा पटेल उतकर सर्मा स्टार फिल्म ने भारत में 526 करोन रुपए का कलेक्शन किया था जबकि दुनिया भर में मूवी ने 690.5 करोन रुपए का बिजनेस किया था गदर टू की शफलता के बाद अनिल सर्मा गदर थ्री लेकर आ रही है फिल्म को लेकर उन्होंने लेटेस्ट अपडेट सेयर किया है जिसे जानकर फैंस खुस हो जाएंगे हाल ही में अनिल ने ndtv.com से बातचीत में गदर थ्री को लेकर बताया कि गदर थ्री पर जल्दी काम सुरू होगा उन्होंने इस टार कास्ट को लेकर खुलासा किया कि शणी दियोल और उतकर सर्मा के बिना गदर थ्री अधूरी है गदर और गदर टू में शानी तारा सिंग के किरदार में दिखे थे जबकि उतकर सने चरण जीत का रोल निभाया था